Hello and welcome everyone, मैं हूं आपके साथ अर्णिमा द्विवेदी। Bigg Boss 14 का घर क्या हॉन्टेड है? Bigg Boss 14 के घर में कुछ नेगेटिव एनर्जीज हैं, ये हम नहीं कह रहे हैं बल्कि ये कह रहे हैं Bigg Boss 14 के घर के Contestants. हाल ही में जो प्रोमोज सोशल मीडिया पर ट्रैवल कर रहे हैं, जिन प्रोमोज को रिवील किया गया है, उसमें बीबी 14 के Contestants ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि घर के अंदर कुछ नेगेटिव एनर्जीज हैं, घर के अंदर एक डरावना माहौल है, कुछ ऐसे साए हैं जो उनको दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन ये पता नहीं है कि उन लोगों के साथ क्या हो रहा है। दरअसल हाल ही में सोशल मीडिया पर कुछ प्रोमोज आए हैं Bigg Boss 14 के और उसमें Eijaz Khan, Kavita Kaushik, Pavitra Punia ये सब कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनको घर में किसी के होने का एहसास है, किसी नेगेटिव एनर्जी के होने का एहसास है। उनको घर में इस समय डरावना माहौल लग रहा है, घर में डर लग रहा है और वो लोग घर से बाहर जाना चाहते हैं। इस तरीके की बातें घर के कंटेस्टेंट करते हुए नजर आए हैं। हालांकि ये बात भी एक्सपेक्ट की जा रही है कि घर के अंदर पिछले कुछ सीजन्स में भी इस तरीके का माहौल क्रिएट किया गया था, इस तरीके का माहौल बनाया गया था किसी टास्क को लेकर के, लेकिन कहीं ना कहीं Bigg Boss 14 में जिस तरीके से अभी तक जो प्रोमोज आए हैं उसमें Contestants काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं। Eijaz Khan ये कहते नजर आते हैं कि उनको घर के अंदर एक साया नजर आया था, तो वहीं Kavita Kaushik भी ये बात कहती हुई नजर आती हैं कि रात में अजीब अजीब सी आवाज़ें घर के अंदर आने लगती हैं। तो फिलहाल तो ये प्रोमोज यही दिखा रहे हैं कि घर के अंदर कुछ तो हॉन्टेड चल रहा है, घर के अंदर कुछ तो डरावना हो रहा है, किसी तरीके की नेगेटिव एनर्जीज हैं। ये भी हो सकता है कि ये बिग बॉस का किसी तरीके का प्लान हो, किसी तरीके का टास्क हो, लेकिन फिलहाल के प्रोमोज तो थोड़े से शॉकिंग हैं। जो प्रोमोज आए हैं उसमें Contestants काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं और ये प्रोमोज सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहे हैं। इसके ऊपर लोग कमेंट करते हुए भी नजर आ रहे हैं कि आखिर बिग बॉस के घर में हर सीजन में इस तरीके की चीज़ें क्यों होती हैं, क्या सच में बिग बॉस का घर हॉन्टेड है और अगर है तो क्यों इस बिग बॉस के घर को अब तक यूज़ किया जा रहा है।